मैं Rashmi Saxena. आज हम एक और अस्थिर फ़िश मतलब बोनी फ़िश के बारे में जानेंगे। ये कॉमनली Eel कहलाती है और इसका साइंटिफिक नेम है Anguilla. ये एक लंबी स्लेंडर सांप के शरीर जैसे दिखने वाली मछली होती है। ये फ्रेश वाटर फ़िश है और तालाबों में, नदियों में, एस्चुरीज में पाई जाती है। परंतु यह ब्रीडिंग के लिए समुद्र की तरफ़ गति करती है और ऐसी फिशेस कैटाड्रोमस फिशेस कहलाती हैं, जो फ्रेश वाटर से समुद्र की ओर जाकर समुद्र के पास या समुद्र में ब्रीडिंग करती हैं। Anguilla एक वोरेशियस फीडर है, एक एक्टिव शिकारी है जो छोटे मछलियों और छोटे समुद्र पानी में रहने वाले जीवों को अपना भोजन बनाते हैं। ये सामान्यतः एक से एक दशमलव दो मीटर लंबी होती हैं। शरीर जैसा कि मैंने कहा लंबा पतला स्नेक जैसा होता है। इसे हम हेड, ट्रंक और टेल में बांट सकते हैं। गिल स्लिट्स पर एक ऑपरक्यूलम पाया जाता है, एक गिल कवर। इसका डॉर्सल फिन, कॉडल फिन और एनल फिन ये तीनों आपस में जुड़कर एक कंटिन्यूअस यू शेप के फिन में विकसित हो जाते हैं। इस मछली की विशेषता है इसकी बड़ी विशेष प्रकार की ब्रीडिंग हैबिट और बड़ी विशिष्ट लाइफ साइकिल। जैसा कि मैंने कहा, ये समुद्र की तरफ़ जाती है ब्रीडिंग के लिए। यूरोप में पाई जाने वाली ग्रीन Eel करीब तीन हज़ार किलोमीटर का सफ़र तय करके गर्म किनारे, समुद्री किनारे पर पहुँचती है। वहाँ कोस्टल वाटर्स में पहुँचने के बाद इसके शरीर का हरा रंग सिल्वर कलर या चमकीले सफ़ेद चांदी जैसे रंग में बदल जाता है। आँखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और गोनाड्स मैच्योर हो जाते हैं। ये फ़िश एक बार में करीब टेन मिलियन एग्स ले करती है। ये एग्स हैच होते हैं और बहुत छोटे छोटे पेलाजिक लार्वी इसमें से निकलते हैं। इन लार्वी को लेप्टोसिफेलाई कहा जाता है। ये लेप्टोसिफेलाई फिर अपने घर की तरफ मतलब फ्रेश वाटर बॉडीज़ की तरफ यात्रा शुरू करते हैं और वहाँ पहुंचकर वयस्क में विकसित होते हैं। तो इस प्रकार ईल की जो लाइफ साइकिल है और ब्रीडिंग हैबिट्स हैं, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग हैं या जानने योग्य फैक्ट्स हैं उनमें।